New metro city Gujar Khan करने जा रहा है 30 September को अपने नेक्स्ट balloting, जिसका नाम है सेकंड balloting, और इसमें sector A के रिमेनिंग 50% प्लॉट जो होंगे, जिसमें 8 Marla 14 Marla के Overseas plots हैं। इसके अलावा जो लेफ्ट ओवर होंगे 5 Marla, 7 Marla, 10 Marla और कनाल के, उनको इस balloting में डाला जाएगा। तो इस वीडियो में एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा कि कौन से मेंबर हैं जो एलिजिबल है balloting के लिए और किन मेंबर्स को यहाँ पे plot एलोकेट होने के चांसेस हैं। और उसके अलावा जो कमर्शियल plot के हवाले से डिटेल्स हैं वो मैं एक सेपरेट वीडियो में एक्सप्लेन कर दूंगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं 30 September को जो होने वाली balloting है, इनमें कौन कौन से मेंबर शामिल होंगे। ऑल those member जिन्होंने 8 Marla और 14 Marla के plot जो हैं वो बाय किए हैं और बाय करने के बाद अपनी फाइल को सबमिट करवाया है 25 September 2022 से पहले पहले, उनका नाम इस balloting में ऑटोमेटिकली शामिल कर लिया जाएगा। सेकंड, वो मेंबर्स जिन्होंने अपनी बैलून पेमेंट प्लस जो रिमेनिंग इंस्टॉलमेंट है वो पे की है twenty first, 25 September 2022 से पहले पहले, उन तमाम मेंबर्स को भी इस balloting में शामिल कर दिया जाएगा। अब अगला सवाल ये आता है बहुत सारे मेंबर्स की तरफ से, अगर हम बैलून पेमेंट जमा करवाते हैं और हम कंफर्म समझते हैं कि हमारा नाम balloting में आएगा तो इस पर रिस्पॉन्स, तो सोसाइटी की तरफ से बात की गई है जिन मेंबर्स की बैलून पेमेंट्स जमा होंगी और बाकी जो मंथली इंस्टॉलमेंट जमा होंगी तो हम उनको इस balloting में एडजस्ट करने की कोशिश करेंगे। बाकी 100% सोसाइटी की तरफ से कोई रिटर्न एग्रीमेंट कोई रिटर्न कमिटमेंट नहीं दी गई, तो जो बात की गई है मैंने आपके सामने स्ट्रेट फॉरवर्ड उसी तरह से कर दी है। लेकिन इन एनी केस बहुत कम मेंबर्स थे जो लेफ्ट ओवर थे जिनको पहली balloting में चांस नहीं मिला था, अब सेकंड balloting में उनको चांस मिल जाएगा। याद रहे कि इसके बाद 2 balloting और हैं हर महीने, यानी अगले महीने अक्टूबर में एक balloting है, फिर आगे नवंबर में एक balloting है और दिसंबर में एक balloting है। 3 balloting जाके अभी रहती हैं, जिसमें फर्स्ट फेज का जो पोजेशन होगा वो भी दिया जाएगा sector A का, फिर सेक्टर बी की 50% balloting में 8 Marla 14 Marla एलोकेट होंगे। और इस balloting में याद रहे कि इस balloting में 8 और 14 Marla के सिर्फ 50% प्लॉट्स होंगे जो बैलेटेड होंगे, बाकी plots मोस्टली वही होंगे जो प्रिविलेज मेंबर है जिन्होंने 5 Marla, 7 Marla, 10 Marla और कनाल के plots पे अपनी इंस्टॉलमेंट्स पे की हैं और बैलून पेमेंट्स पे की हैं, तो उनको इस balloting में चांस दिया जाएगा, उनको plot नंबर एलोकेशन होगी। ये सोसाइटी की तरफ से अपडेटेड डिटेल्स हैं। जो मेंबर्स पूछते हैं कि अगर हमारा नाम balloting में आएगा या नहीं आएगा, तो उन मेंबर्स के हवाले से कि अगर आप इस balloting में 25 September से पहले पहले अपनी सारी चीज़ें क्लियर करते हैं, अपने ड्यूज़ क्लियर करते हैं, तो आपका नाम balloting में आएगा। Balloting में नाम आने का फ़ायदा क्या होगा, balloting में नाम आने इतना क्यों ज़रूरी है? Balloting में आपका नाम आने का फ़ायदा ही होगा कि आपकी जो इन्वेस्टमेंट है उस पर आपको जो रिटर्न्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा रिटर्न्स हैवी हो जाएंगे, क्योंकि इस वक्त gujar khan में आप plot लेते हैं तो आपको अच्छी जगह पे, नॉर्मल जगह पे 8 से 9 लाख पर Marla आपका कैश का रेट है और अच्छी जगह पे 11 से 15 लाख पर Marla रेट है। तो 5 Marla plot को देखें तो आपको एवरेज प्राइस स्टार्ट हो रही है 42 लाख 45 लाख से स्टार्ट होती है और 75 लाख तक जाती है एवरेज प्राइस। तो यही plot आपको 19 लाख 90 हज़ार 20 लाख का plot है, डेवलपमेंट चार्जेस मिला लें लाइट से 2 लाख 2.5 लाख, तो आपको एवरेज plot जाके ना तकरीबन बाईस सवा बाईस का plot पड़ेगा या साढ़े बाईस का। अगर balloting में plot आ जाता है तो मतलब आपका 5 महीने में कब्जा रेडी हो जाएगा। तो आपका 5 Marla का plot जो होगा एक प्लान सोसाइटी में, एक ऐसी सोसाइटी में जिसके पीछे मलिक रियाज का नाम आता है, उसके अलावा मलिक बिलाल का नाम आता है। अब उस सोसाइटी में अगर आपको प्लॉट मिलता है तो डेफिनेटली आप gujar khan से उससे कंपेरिजन कर सकते हैं, जहाँ पे 8 से 9 लाख पर मरला रेट एवरेज चल रहा है लोकल गली मोहल्लों के प्लॉटों का। तो इमेजिन करें कि आप अच्छी सोसाइटी के अंदर अच्छी जगह पे आपको प्लॉट मिलेगा तो उसमें आपको रिटर्न इन्वेस्टमेंट क्या मिलेगा। तो इसलिए इसलिए balloting में नाम आना बहुत ज़रूरी है, तो आपको इसका फ़ायदा लॉन्ग टर्म में जाके बहुत ज़्यादा होगा। So viewers, this was it from today. अगर आपको new metro city gujar khan में बुकिंग के बारे में कुछ मालूमात चाहिए तो नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।